नमस्कार मैं हूँ अभिशेक त्यागी आज भारत और पाकिस्तान का महा मुकाबला होना है शांदार मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा लेकिन इस मुकाबले से पहले टीम इंदिया को चार बातों का ध्यान रखना पड़ेगा चार बड़े कदम उठा आने पड़ेंगे चार एहम फैसले लेने पड़ेंगे जिनके बाद टीम इंदिया की जीत हो सकती है तो मैं आपको अब अपनी इस रिपोर्ट में चार बाते बताऊंगा जिनको ध्यान में रखते वे टीम इंदिया पाकिस्तान को हरा सकती है पाकिस्तान के खिलाप जीत हा तोस्ट जीतने वाली टीम ज्यादा मैचीज जीती है यहां पर क्योंकि जो टीम पहले गेंदबादी करती है वह टीम ज्यादा मैचीज यहां पर जीती है तो यह आंकड़े UA की पिछ के नजर आते हैं तो इसलिए सबसे पहला काम तौश जीतने का है दूसरा काम है पावर प्ले में विकेट बचाना पावर प्ले में विकेट बचाने पड़ेंगे पाकिस्तान के खिलाम अगर आपने पावर प्ले में विकेट जादा गवा दी तो आप पिछली बार क जल्दी से आउट हो जाएंगी इसलिए आपको सुरुवात के पावर प्ले में विकेट बचाने पड़ेंगे बेशक रन कम बने लेकिन विकेट नहीं गवाने है और तीसरा का पावर प्ले में विकेट लेने हैं जो पिछली बार टीम इंडिया नहीं कर पाई थी पाकिस्तान के खिलाब वो इस बार करना है पावर प्ले में विकेट लेने हैं पिछली बार जस्पीद बुम्रा मौंबर शमी नहीं कर पाए थे पावर प्ले में विकेट नहीं गिरा था लेकिन इस बार बोनेशर कुमार के ओपर जिम्मेदारी है और शिदीब सुमून के साथ होंगे ह पारदेख पांडिया है चेहल है अगर जिसको पावर प्लेए में गेंट बाजी करने को मिलेगी वह बहुत बाजी करें और पावर प्लेए विकेट चटका है। चोथा और अंतीन काम जो सबसे बड़ा है और जिससी नज़र है वह केल राहुल और विरांत कुली। दोनों को रन बनाने पड़ेंगे, दोनों का प्रदसन बहुत एहम है, अगर दोनों ने शांदार प्रदसन किया, तो जाहिर तोर पर टीम इंडिया के लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है, इसलिए टीम इंडिया को इन चार कामों पर ध्यान देना पड़ेगा, तोस पर टीम इंडिया के इन चार कामों को क्या लगता है, कौन सा टीम इंडिया के लिए मुश्किल होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो चले के तो लाइक करिएगा, शेर करिएगा, चैनल को सब्सक्राब जरूर करिएगा,